अक्सर हमने पिक्चरों में देखा है कि कैसे इंडिया में इलाज के अभाव में कभी अस्पताल में कोई बेबस बाप अपने बेटे को लेकर घूमता है, कभी स्ट्रेचर नहीं होता तो कभी पैसों की कमी की वजह से लोगों की जानें चली जाती है, कभी अस्पताल प्रशासन की गलती की वजह से किसी की जान जाती है। लेकिन ये सब सिर्फ पिक्चरों में नहीं होता, हकीकत में भी इनका वास्ता होता है। एक ऐसा ही नजारा Kanpur से सामने आया, जहां GSVM medical college का ये वीडियो बताया जा रहा है। ये वीडियो सोशल मीडिया पर लगातार वायरल किया जा रहा है। लोग यूपी सरकार को घेर रहे हैं, जो कि लगातार स्वास्थ्य विभाग के क्षेत्र में उन्नति करने का दावा करती आ रही है। और इस पर समाजवादी पार्टी की तरफ से भी ट्वीट किया गया है, सवाल उठाया गया है। आखिरकार मामला क्या है? दरअसल एक जो बेटा होता है उसका Video Viral हुआ, वो अपने बाप को गोद में लेकर अस्पताल के चक्कर काटता है। समाजवादी पार्टी की तरफ से भी इस मामले पर ट्वीट किया गया है। समाजवादी पार्टी के मीडिया सेल की तरफ से लिखा गया, आज Kanpur में प्रमुख सचिव स्वास्थ्य पार्थ सारथी सेन शर्मा का GSVM medical college में निरीक्षण था। प्रमुख सचिव महोदय के सामने ही एक युवक अपने पिता को स्ट्रेचर के अभाव में गोद में लाद कर खोद ले जाता देखा। मौजूद लोगों ने इसका वीडियो भी बनाया। यूपी सरकार का निकम्मा, नकारा, भ्रष्ट और बड़बोला स्वास्थ्य मंत्री कहाँ है? Yogi जी, क्या स्ट्रेचर, व्हीलचेयर, टेंट हाउस वालों को किराए पर दिए गए हैं, जो आपकी जनसभाओं में स्ट्रेचर, व्हीलचेयर का इस्तेमाल हो रहा है और वार्ड बॉय आपकी जनसभाओं की मजदूरी करने भेजे गए हैं? अरे शर्म कर लीजिए Yogi जी, शर्म आती नहीं या बेशर्मी का लबादा ओढ़ लिया है आपने, या अपने मंत्री के भ्रष्टाचार में रकम वसूली करते हैं जो चुप्पी साध कर बैठे हैं। जनता इन्हीं सबसे सात साल से त्रस्त हो चुकी है और बीजेपी को पूरी तरह से चुनाव हराकर पवेलियन भेजने जा रही है। उधर बेटे अरविंद कश्यप के मुताबिक पिता श्याम सुंदर है, जिनका, जिनकी उम्र सत्तर साल की है, उनके गले में तकलीफ है। पंद्रह दिन से वो खा पी नहीं पा रहे हैं। चार दिन पहले उर्सला में दिखाया तो हैलेट रेफर कर दिया। डॉक्टर ने कहा कि उर्सला में मशीनें नहीं है। उस दिन पिता को हैलेट इमरजेंसी में भर्ती नहीं किया गया। अब फिर लेकर आए तो ईएनटी विभाग की ओपीडी में डॉक्टर हरेंद्र ने देखा और नली लगा दी। जांच के लिए कहा तो ओपीडी से सड़क पार कर medical कॉलेज पिता को गोद में लेकर आए। बाद में अरविंद ने फोन पर बताया कि वो पिता को निजी अस्पताल ले जा रहे हैं। उनके साथ वहां पर GSVM medical college के प्राचार्य संजय काला भी मौजूद होते हैं। हालांकि वो जब लड़के को इस हालत में देखते हैं कि वो अपने पिता को गोद में लेकर चल रहा है तो उसे रोककर स्ट्रेचर की व्यवस्था करवाते हैं। बाद में रिपोर्ट्स के मुताबिक उनकी तरफ से यह बयान भी जारी किया जाता है कि इस तरीके से medical कॉलेज की छवि धूमिल की जा रही है क्योंकि अस्पताल नहीं है, यहाँ एक दो से ज्यादा एक दो जांच केंद्र है और इससे ज्यादा यहाँ पे स्ट्रेचर नहीं होता है, वार्ड बॉय नहीं होता है। लेकिन देखा जाए तो उन्होंने खुद स्ट्रेचर की व्यवस्था कराई। जब उन्होंने देखा कि हाँ इस तरीके का माहौल बन रहा है तो उन्होंने खुद स्ट्रेचर की व्यवस्था कराई। तो यहाँ सवाल उठता है कि पहले ही स्ट्रेचर क्यों नहीं मिला, क्यों इतनी देर तक जांच केंद्र में वो भटकते रहे। माइक्रोबायोलॉजी लैब में वो पहुंचे थे अपने पिता के लिए कुछ टेस्ट कराने, उनको घुटने में दिक्कत थी, गले में दिक्कत थी, जिसके बाद वो, अ, कहीं और इलाज करा रहे थे उर्सला में, वहां से उन्हें रेफर किया गया था। लेकिन यहाँ आने के बाद भी उन्हें कुछ खास व्यवस्था नहीं मिली, ना वार्ड बॉय मिला, ना उन्हें स्ट्रेचर मिला। बाद में उनका Video Viral हुआ तो शायद उनकी बात लोगों तक पहुंची। हालांकि बाद में जो जानकारी सामने आई उसके मुताबिक वो खुद निजी अस्पताल लेकर चले गए। मतलब अस्पताल जो कि सरकारी अस्पताल है उस पर लोगों का अब कितना भरोसा रह गया है, ये भी एक देखने वाली बात है। सरकारी अस्पताल में इलाज बड़े सस्ते होते हैं, लेकिन कितना अच्छा होता है इसका जो जवाब है ये हम भी जानते हैं और आप भी जानते हैं, और इसीलिए तमाम तरीके के सवाल अक्सर उठाए जाते हैं।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News24.